हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 4 cubes and cube roots exercise 4c question 9 से सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स, Exercise-4C की सेकंड वीडियो है। स्टूडेंट, क्लास 8 के जितने भी चैप्टर्स की हमने वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहां से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास 6 और क्लास 7 बुक RS Aggarwal के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो क्लास 6 और क्लास 7 की प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप क-, क-, क्लास 6 या क्लास 7 की प्ले लिस्ट में जाकर किसी भी चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन 9 है क्यूब रूट माइनस 216। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या गया, माइनस दिया हुआ है, तो स्टूडेंट्स माइनस आपने कुछ नहीं देखना, आपने जैसे हम निकालते हैं इनका फैक्टर्स बनाते हैं हम वैसे फैक्टर बनाएंगे, फिर जब एंड में जो हमारा आंसर आएगा तब हम क्या करेंगे, माइनस लगा देंगे। तो स्टूडेंट्स जैसे अब ये क्या है, क्यूब रूट माइनस 216, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, माइनस हम बाहर ले आएंगे क्यूब रूट 216। अब स्टूडेंट्स हम 216 के फैक्टर बनाएंगे। अब ये किस पे चल जाएगा, 2 पे चला जाएगा, ठीक है, टू वन ज़ा टू। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जो 1 है ये स्मॉलर नंबर है 2 से, तो इसका हम 0 लगा देंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, टू के टेबल में जाएगा, फिर टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब स्टूडेंट 27 है, 2 के टेबल में नहीं आता, पर ये अब किस पे जाएगा, 3 पे जाएगा। थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। अब हमारे पास ये 216 के यहाँ पर हम ये भी लिख सकते हैं बाय prime factorization, ठीक है। तो हमें क्या मिले इसके फैक्टर, यहाँ पर हम लिख देंगे माइनस थ्री क्यूब रूट 216 इक्वल टू, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर माइनस का साइन डाल देंगे, तो 2 कितनी बार आया, 1 2 3 टाइम्स 2 आया और 3 टाइम्स 3 आया, 1 2 3 1 1 2 3, 3 टाइम्स हमने 3 लिख दिया। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जो ये वाला ट्रिपलेट है 2 का, इसका एक हो गया और इस ट्रिपलेट का एक 3 आ गया, ठीक है ना। यहाँ माइनस का साइन लगा दिया क्योंकि हमने क्यूब रूट निकालना था, ये क्यूब रूट से बाहर निकालने के लिए हमने थ्री थ्री के, अ, थ्री, अ, जो है ट्रिपलेट में 2 को लिया और 3 को लिया, तो माइनस टू मल्टीप्लाई थ्री आ गया, तो इसका आंसर टू थ्री ज़ा कितना होता है 6, तो इसका आंसर क्या आ गया माइनस सिक्स। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं क्वेश्चन 9, नहीं क्वेश्चन 10 है। क्वेश्चन 10 है क्यूब रूट माइनस 512, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं माइनस क्यूब रूट 512, ठीक है। तो बाय prime factorization, ठीक है, अब हम इसके फैक्टर बनाएंगे। फाइव वन टू किस पे जाएगा, टू पे चला जाएगा क्योंकि लास्ट में टू है। टू टू ज़ा फोर। अब स्टूडेंट फाइव में से फोर लेस ये वन, रिमाइंडर वन बचा तो ये इलेवन बन गया। टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अगेन टू पे टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट। अगेन टू पे चला जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर। अगेन टू पे टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। ठीक है, अब हमारे पास इसके क्या फैक्टर बने, minus three five hundred twelve, two ही आया, कितनी बार आया ये, one two three four five six seven eight nine times आया। तो नाइन टाइम्स यहाँ पर हम यहाँ पर माइनस लिख के तो यहाँ पर नाइन टाइम्स लिख दें, one two three four five six seven eight nine. ठीक है, अब हमने ट्रिपलेट्स का एक टू बना दिया, इस ट्रिपलेट का एक और इस ट्रिपलेट का एक, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, minus two into two into two, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा माइनस एट। तो इसका आंसर क्या आ गया, माइनस एट। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं क्वेश्चन इलेवन। क्वेश्चन इलेवन क्या है, cube root minus one three three one, cube root minus one three three one. तो ये किस पे जाएगा, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, minus cube root one three three one. अब स्टूडेंट्स इसके आप फैक्टर बनाएंगे हम, है ना, वन थ्री थ्री वन। तो स्टूडेंट्स किस पे आएगा। अब स्टूडेंट्स देखो, अगर आपने फिफ्टीन तक क्यूब याद किए हैं तो आपको पता चल जाएगा ग्यारह पे चला जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ग्यारह का क्यूब क्या होता है, इलेवन का क्यूब क्या होता है, वन थ्री थ्री वन। तो इलेवन वन ज़ा इलेवन, रिमाइंडर टू, ट्वेंटी थ्री इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, फिर रिमाइंडर वन, इलेवन वन ज़ा इलेवन, आगे फिर इलेवन पे चला जाएगा, अगेन इलेवन पे चला जाएगा, ठीक है ना। तो इसके फैक्टर क्या बने, minus three under root one three three one के माइनस, यहाँ पर हम लिखेंगे इलेवन को थ्री टाइम्स लिखेंगे, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या आ गया, इन ट्रिपलेट का एक इलेवन बन गया माइनस इलेवन, तो इसका आंसर क्या आ गया, माइनस इलेवन। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व है, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या है, फ्रैक्शन की फॉर्म में दिया हुआ है twenty seven upon sixty four. तो स्टूडेंट्स इसका मतलब क्या है, ये इस तरह भी हो सकता है, cube root twenty seven upon cube root sixty four.
ठीक है, तो आपने 27 के फैक्टर्स बनाने हैं। अब स्टूडेंट्स 27 का आपको पता ही है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो cube root three into three into three, ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर इसका हो गया क्यूब रूट यहाँ पर four into four into four, ठीक है, इसका एक ट्रिपलेट का एक थ्री हो गया और इसका ट्रिपलेट का एक फोर हो गया, तो इसका आंसर क्या आ गया, थ्री अपॉन फोर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं question thirteen, cube root one twenty five upon two one six. ठीक है स्टूडेंट्स, आप इस स्टेप को मिस भी कर सकते हो, बस आपको पता है जो ये क्यूब रूट है दोनों का है, फ्रैक्शन में जब होता है या Rational Number जब भी होता है तो ये दोनों का ही है। ठीक है, अब स्टूडेंट्स अगर आपको क्यूब याद है, या तो आप यहाँ पर वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर बना दो, यहाँ पर लिख दो बाय prime factorization, या आप डायरेक्ट भी बना सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने किया वन ट्वेंटी फाइव का किया, ठीक है, और यहाँ पर टू वन सिक्स का करेंगे। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, नहीं फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फिर ये किस पे जाएगा, सिक्स पे चला जाएगा, या टू से करना चाहते हो तो टू से भी कर सकते हो, ठीक है ना, या वैसे सिक्स का क्यूब होता है टू वन सिक्स होता है, तो आप टू से करके देख लेते हैं, टू वन ज़ा टू, ज़ीरो, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फाइव ज़ा टेन, फोर, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फिर थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम ये prime factorization कर लिए। अब हमने यहाँ पर लिखना है क्यूब रूट, ठीक है, one twenty five upon two one six. One twenty five का क्या बना, five into five into five upon, और थ्री टाइम्स टू है और थ्री टाइम्स थ्री है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमने ये इन ट्रिपलेट का एक फाइव आ गया। स्टूडेंट्स अगर हमारे देखो यहाँ पर क्यूब रूट है, हमने ये आ, हमारे पास थ्री नंबर्स आ गया है, थ्री में नंबर्स आ जाते हैं तो वो उसका जो है ये अंडर रूट हट जाता है। ठीक है, अब टू इस ट्रिपलेट का एक टू और इन ट्रिपलेट का एक थ्री, तो इसका आंसर क्या आएगा फाइव अपॉन सिक्स। तो क्वेश्चन थर्टीन का जो करेक्ट आंसर क्या है, सॉरी इसका आंसर क्या है फाइव अपॉन सिक्स। बच्चों क्वेश्चन फोर्टीन है cube root minus twenty seven upon one hundred twenty five. It means ये क्या है minus cube cube root twenty seven upon one hundred twenty five. ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर इसके हमें पता ही है थ्री का क्यूब है और ये फाइव का क्यूब है, तो डायरेक्ट आप कर दो, यहाँ पर लिखेंगे थ्री Three into three into three, यहाँ पर five into five into five, ठीक है। तो यहाँ पर इसका क्या आ जाएगा, इस क्यूब का माइनस का साइन, इसका थ्री हो गया और इन ट्रिपलेट का एक फाइव आ गया, तो इसका आंसर क्या आ गया, माइनस थ्री अपॉन फाइव। अब हम करते हैं क्वेश्चन फिफ्टीन। अगर आपको देखो स्टूडेंट्स क्यूब याद है तो आपको फैक्टर्स निकालने की जरूरत नहीं है, तो इससे क्या है कि आपका टाइम भी बचेगा और इसको क्वेश्चन को फास्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन है cube root minus sixty four upon three four three, cube root minus sixty four upon three four three. हम माइनस को बाहर निकाल देंगे तो cube root sixty four upon three four three. अब स्टूडेंट्स जो सिक्सटी फोर है ये किसका क्यूब है, फोर का क्यूब है, और जो थ्री फोर थ्री है ये सेवन का क्यूब है। तो हम इसको मैं डायरेक्ट ही कर रही हूँ, तो यहाँ पर माइनस थ्री सिक्सटी फोर किसका क्यूब है, फोर का, four into four into four, और थ्री फोर थ्री है सेवन का, seven into seven into seven, तो माइनस इन ट्रिपलेट का एक फोर हो गया और इन ट्रिपलेट का एक सेवन हो गया, तो इसका आंसर क्या आ गया, माइनस फोर अपॉन सेवन। अब हम करेंगे क्वेश्चन सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन क्या है, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या दिया हुआ है, cube root sixty four multiply seven hundred twenty nine. अब स्टूडेंट्स देखो यहाँ पर आपने क्या करना है, बच्चे यहाँ पर क्या करेंगे, सिक्सटी फोर को सेवन ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे फिर उसके फैक्टर बना देंगे। तो स्टूडेंट्स ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपने क्या करना है, सिक्सटी फोर आपको पता है फोर का क्यूब है और सेवन ट्वेंटी नाइन नाइन का क्यूब है। अगर आपको नहीं पता तो आप इसके सीधा डायरेक्ट भी यहाँ पर फैक्टर बना सकते हैं, ठीक है ना। अब अलग अलग बनाना है, आपने इसको मल्टीप्लाई नहीं करना। जब ऐसे क्वेश्चन होते हैं तो आपने इसको अलग अलग फैक्टर बनाने हैं, तो इससे क्या होता है कि आपको जो क्वेश्चन करना इजी हो जाएगा, क्योंकि सेवन ट्वेंटी नाइन को अगर आप सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करोगे फिर आप उसके फैक्टर बनाते होगे तो उसमें मिस्टेक होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें पता है जो ये जो है क्यूब रूट सिक्सटी फोर के क्या फैक्टर होते हैं, फोर का क्यूब होता है ये, मतलब four into four into four, और सेवन ट्वेंटी नाइन किसका होता है क्यूब, नाइन का क्यूब है, तो nine into nine into nine, ठीक है ना। अगर आप सेवन ट्वेंटी नाइन को वैसे फैक्टर नाइन को तो थ्री थ्री से आ जाएगा, तो इसलिए अगर आपको क्यूब याद है तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। तो इसका कितना आ गया, फोर इंटू नाइन, तो नाइन फोर का कितना होता है, थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर क्या आ गया, थर्टी सिक्स। देखा कितना इजी है इसको निकालना। अब हम करते हैं क्वेश्चन सेवनटीन।
Cube root, अब यहाँ पर seven twenty nine upon one thousand है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब जो ये है नाइन का क्यूब है और वन थाउजेंड टेन का क्यूब है, सीधी सी बात है, आपने सिर्फ इसको इस तरह से लिखना है। अगर नहीं आता है तो आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको याद है तो आप सीधा डायरेक्ट कर लो, nine into nine into nine upon ten into ten into ten, तो ये इस ट्रिपलेट का एक नाइन हो गया और इन ट्रिपलेट का एक टेन हो गया, तो इसका आंसर क्या आ गया, नाइन अपॉन टेन। देखा कितना इजी है, बस आपको क्यूब को याद करना पड़ेगा। और स्टूडेंट जब आप बार बार जो मैथ्स को है प्रैक्टिस करते हो ना, क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो आपको वैसे ही ये क्यूब जो है याद हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, cube root five hundred twelve upon three hundred forty three, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था ये Rational Number में इस तरह Cube root दिया है, तो इसका मतलब ये cube root five hundred twelve upon three cube root three upon three hundred forty three है। ये मैं आपको एक बार फिर एक्सप्लेन कर देती हूँ, आपने कंफ्यूज नहीं होना। आपने दोनों के क्या निकालने हैं, Cube root निकालने हैं। अब स्टूडेंट जो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व है ये किसका क्यूब है, एट का क्यूब है, इसमें सॉरी माइनस है यहाँ पर, तो पहले हम माइनस को बाहर निकालते हैं, फिर cube root five hundred twelve upon three hundred forty three, तो हम लिखते हैं माइनस, यहाँ पर ये किसका क्यूब है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, एट का क्यूब है अपॉन, और ये किसका है, सेवन का क्यूब है। अब इन ट्रिपलेट का एक एट हो गया और इस ट्रिपलेट का एक सेवन हो गया, तो इसका आंसर क्या आ गया, minus eight upon seven. Students इसके साथ ही हमने एक्सरसाइज फोर सी के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। I hope आपको हर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। स्टूडेंट्स अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज फोर डी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Thank you for watching.